दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसे मेडिसिनल प्लांट के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ, जिसके औषधीय फ़ायदे, जिनके औषधीय महत्व को जानकर आप आश्चर्यचकित हो जाएँगे। छोटे छोटे से इसके पत्ते होते हैं दोस्तों। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ मीठे नीम के पत्तों के बारे में, जिसे इंग्लिश में हम लोग करी लीव्स कहते हैं। बहुत से लोग इसे कढ़ी पत्ता भी कहते हैं। वैसे ज़्यादातर हम लोग इसका प्रयोग दोस्तों सांभर बनाने में करते हैं, परंतु इसके अलावा भी साउथ इंडियन डिश के अलावा भी रोज़ की कुकिंग में, रोज़ के खाने में इन पत्तों का इस्तेमाल ज़रूर करें। दोस्तों, आप चटनी बनाते हैं, चटनी में डालें, आप दाल में डालें, आप सब्जियों में डालें, रोज़ इन पत्तों का इस्तेमाल ज़रूर करें। बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक होते हैं हमारे सेहत के लिए, हमारे सौंदर्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है करी लीव्स। तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ इसके बीज कैसे होते हैं। शायद आपने इसके बीजों को नहीं देखा होगा। ये देखिए, गर्मी का मौसम आते ही कढ़ी पत्ते के पौधे में बीज आना स्टार्ट हो जाते हैं। शुरू में इसके बीज हरे रंग के होते हैं। अभी इसके जो छोटे छोटे आपको सीड्स दिख रहे हैं ना दोस्तों, कुछ दिनों में ये सीड्स पक कर बिल्कुल जैसे जामुन होता ना, जामुन के जैसे हो जाते हैं दोस्तों। फिर उन बीजों से आप नए नए कढ़ी पत्ता का पौधा लगा सकते हैं। इसकी दो पत्तियों को यदि आप खाते हैं ना दोस्तों, डायबिटीज़ की बीमारी जड़ से समाप्त होती है, ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल होता है। आप चाहें तो इसकी पत्तियों को धोकर इसका रस ले सकते हैं, नहीं टाइम है तो केवल इसकी दो कोमल कोमल पत्तियों को आप चबा चबा कर खा लें, ऊपर से आप पानी पी लें। आपका बढ़ता हुआ वजन भी कंट्रोल होगा और मोटापे को भी तेजी से कंट्रोल करता है करी लीव्स। तो यहाँ पर मैंने कुछ पत्तियाँ ली हैं जिन्हें मैंने पानी से धो लिया है। इस्तेमाल करने से पहले आप इसे पानी से अच्छी तरह से धो लें, फिर इसका इस्तेमाल करें। इसे खाने से हमारी आई साइट इंप्रूव होती है। जिन्हें चश्मा लगा है उनका चश्मा उतर जाएगा दोस्तों, यदि रोज़ आप कढ़ी पत्ते को खाने में डालते हैं तो। नहीं डाल पाते हैं किसी कारणवश तो दो पत्तों को जरूर चबाएं। अपने घर पर मीठे नीम का, कढ़ी पत्ते का, करी लीव्स का पौधा जरूर लगाएं दोस्तों। औषधि गुणों का भंडार है। आयुर्वेद में भी करी लीव्स के बहुत से स्वास्थ्यप्रद लाभ के बारे में वर्णन किया गया है, तो आप लोग इसे अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। और सबसे बड़ा फ़ायदा जो अब मैं बताने वाली हूँ सौंदर्य के लिए, आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा। आजकल हर इंसान अपने बालों के झड़ने से परेशान है, बाल उम्र से पहले सफ़ेद हो रहे हैं, ये सारी परेशानी दूर होगी यदि दो कढ़ी पत्ते को सुबह के समय आप चबा चबा कर खाते हैं तो। ये इसके बीज हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं ध्यान से, इस तरह से हरे रंग के इसके बीज हैं। तो मेरे यहाँ तो खैर इसका बहुत बड़ा पेड़ लगा हुआ है और इसका जो सीड्स है दोस्तों, जब बहुत से पौधे तैयार होते हैं तो मैं खुद भी दूसरों को इसके पौधे बांट देती हूँ, क्योंकि सबके घर में ये पौधा ज़रूर लगना चाहिए। गर्मी के मौसम में तो ये बहुत तेज़ी से फैलता है और बारिश के मौसम में ये बहुत तेज़ी से पनपने लगता है। अपने घर पर ज़रूर लगाएं दोस्तों। जहाँ तक इसके पोषक तत्वों की हम बात करते हैं दोस्तों, इसमें ढेर सारा विटामिन ई होता है, तभी तो हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए इतना फ़ायदेमंद है। तो दो पत्तियों को रोज खाएं, डेली खाएं, चबा चबा कर खाएं, ऊपर से आप पानी पी सकते हैं। विटामिन बी होता है, विटामिन सी होता है, कैल्शियम होता है, हमें हड्डियों के दर्द से आराम दिलाता है कढ़ी पत्ते का सेवन। जिन्हें घुटनों में दर्द है, कमर दर्द है, मांसपेशियों में ऐंठन होती है या फिर आपके जोड़ों में सूजन है, आप कढ़ी पत्ते का सेवन ज़रूर करें। Calcium, phosphorus, mineral, copper, fibre, vitamin B, vitamin E, ढेर सारे इसमें विटामिन्स होते हैं, ढेर सारे इसमें मिनरल होते हैं। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों और इसका पौधा आपको घर पर ज़रूर लगाना चाहिए। जिन लोगों को मान लो ये पत्तियाँ नहीं मिलती हैं, वैसे तो आजकल सब्ज़ी मार्केट में बहुत आसानी से करी लीव्स की पत्तियाँ मिल जाती हैं, जिन्हें नहीं मिलती हैं वे चाहें तो इसे सुखा कर भी रख सकते हैं। कैसे सुखाना है अभी आगे वीडियो में बताऊँगी। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, आप कढ़ी पत्ते का रस निकाल कर ले सकते हैं, चबा कर खा सकते हैं। कुछ नहीं है तो आप आठ से दस पत्तियों को धो लें, एक गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह से इसे बॉईल कर लें, ताकि इसके सारे पोषक तत्व, करी लीव्स के सारे पोषक तत्व इस ड्रिंक में आ जाएँ। आप इस ड्रिंक को पीते हैं दोस्तों, आपका बीपी कंट्रोल होगा, आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल होगी, आपका बढ़ा हुआ पेट कंट्रोल में आएगा, आपका वज़न कंट्रोल में आएगा। जो लोग अपने बेली फैट से परेशान हैं, मोटापे से परेशान हैं, इसे ज़रूर पिएं। सुबह पिएं, खाली पेट पिएं, हल्का गरम गरम पिएं, फैट तेज़ी से बर्न होगा और आपका वज़न तेज़ी से कंट्रोल में आएगा। तो इस तरह से आप करी लीव्स का पानी पिएं, जैसा मैंने आपको बताया है। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है, हमारे स्किन में बहुत अच्छी चमक आती है। इसे खाने से हमारे बालों का झड़ना रुकता है, बाल हमारे काले होते हैं, घने होते हैं, बालों की लंबाई बढ़ना स्टार्ट होती है, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसकी पत्तियों को पीस कर मुल्तानी मिट्टी के साथ फेस पैक के रूप में चेहरे पर लगाएं। चेहरे पर झुर्रियाँ आना बंद हो जाएंगी, चेहरे पर चमक आएगी और साथ ही साथ यदि चेहरे पर पिगमेंटेशन है, झाइयों की परेशानी है तो वह भी दूर होगी। तो सेहत के साथ साथ सौंदर्य के लिए बहुत उपयोगी है कढ़ी पत्ता। एंटी डिप्रेशन होता है दोस्तों, इसे खाने से हमारा डिप्रेशन, हमारा तनाव, हमारा टेंशन दूर होता है, सर्दी खांसी से हमें राहत दिलाता है, हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है करी लीव्स। करी लीव्स का पाउडर बनाने के लिए आपको मीठे नीम की कुछ पत्तियां लेना है। इन्हें सबसे पहले इसके स्टेम में से अलग कर लें, डंडियों से अलग कर लें। इसके बाद दो दिन तक के आप इसे छांव में सुखा लें, किसी भी कपड़े में डालकर ढांक कर आप रख दें। दो से तीन दिन की गर्मी में ये सूख जाएंगी इसकी पत्तियां। उसके बाद ग्राइंडिंग जार में डालकर आप इसका फाइन पाउडर बना लें। आप चाहें तो पाउडर को छान कर स्टोर कर सकते हैं। तो मैं हमेशा इस तरह से पाउडर बनाकर भी रखती हूँ। वैसे तो मेरे यहाँ इसका पेड़ लगा हुआ है, मैं ताज़ी पत्तियाँ ले लेती हूँ, पर कई बार हम लोग जल्दी में रहते हैं, नहीं तोड़ पाते हैं, तब हम इसके पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपके लिए मैंने स्पेशली पाउडर बना कर रखा ताकि आप लोग देखें और अपने खाने में कढ़ी पत्ते को ज़रूर शामिल करें। ज़रूरी नहीं दोस्तों आप दाल के बघार में करें, आप एक या दो पत्ती को कच्चा खाना शुरू करें। किसी चीज़ को जब हम कच्चा खाते हैं ना दोस्तों, तो उसके सारे पोषक तत्व तो हमारे शरीर को मिलते हैं। तो ये देखिए, किसी बड़ी थाली में, प्लेट में आप इसे फैला दें, सुखा दें। अभी तो मैंने आपको कम क्वांटिटी का ही सुखा कर बताया है, तो मैंने अच्छा ज़्यादा सुखाया है। ये देखिए, और जो मैं सुखा कर रखती हूँ, ये देखिए इस तरह से मैंने डिब्बी में स्टोर किया है, आपको दिखाने के लिए निकाला है। ये करी लीव्स का पाउडर है, आप कभी-कभी खाने में डालें, आप अपने चेहरे पर लगाएं, फेस पैक के रूप में लगाएं। आप बालों के झड़ने से परेशान हैं तो दो चम्मच नारियल के तेल में थोड़ा सा ये पाउडर डालें, one fourth teaspoon curry leaves का पाउडर डालें, हल्का सा तेल को गर्म कर लें, उस तेल से मालिश करें, करके तो देखें आप, आपके बालों का झड़ना रुकेगा, बालों की लंबाई बढ़ेगी, बालों में कालापन, बालों में घनापन आएगा। तो इसके पाउडर को भी बनाकर आप लोग स्टोर जरूर करें, बालों के लिए तो बहुत फायदेमंद है। अगर डेंड्रफ से परेशान है, करी लीव्स का पाउडर तेल में मिलाकर मालिश करें, डेंड्रफ रूसी की समस्या दूर होगी दोस्तों। साथ ही साथ हमारे सरसों तेल में भी आप पका सकते हैं इसे, जो भी आपको ज़्यादा पसंद है ले सकते हैं। साथ ही साथ करी लीव्स का सेवन करने से हमारा लीवर स्वस्थ रहता है, हमारे लीवर को डैमेज होने नहीं देता है, हमारे आंखों की रोशनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, हमें जोड़ों के दर्द से आराम दिलाता है। और साथ ही साथ दोस्तों ये जो होता है हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। तो बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके। मैंने आपको पानी में उबाल कर बताया, पाउडर बनाना बताया। आप इसे कुचल कर इसका पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका रस ले सकते हैं, जो तरीका आपको अच्छा लगे तो इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ कुछ पत्तियों का रस मैंने निकाला है, इस रस को अगर आप चेहरे पर लगाएंगे तो मुहासों की समस्या बिल्कुल दूर होगी, मुहासों की समस्या जड़ से समाप्त होगी, चेहरा आपका बिल्कुल चांद के जैसा चमकेगा। तो दोस्तों इसे आप ज़रूर जीवन।